Hello everyone, welcome hello everyone, welcome to Vedemy. तो भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है, नेशनल एनिमल कौन है इंडिया का, ये तो हम सब जानते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि आपके अपने स्टेट का एनिमल कौन है, रिप्रेजेंटेटिव एनिमल कौन है? जानते हैं? नहीं। अगर नहीं जानते हैं तो आज जान लीजिए। आज इस वीडियो में हम लेके आए हैं state wise list of animals in India. और आप सोच रहे होंगे कि ये लाना, ये टॉपिक लाना क्यों ज़रूरी था? तो ज़रूरी ये इसलिए था क्योंकि आजकल जो पिछले दो तीन सालों से C S I R life sciences unit nine के क्वेश्चन का ट्रेंड है वो थोड़ा चेंज हो चुका है, वो अब मोर ओरिएंटेड हो गया है जियोग्राफिकल नॉलेज बेस। यानी कि मैं अगर कहूँ कि ये इंडिया, इंडिया के डिफरेंट स्टेट, इंडिया के डिफरेंट जो जियोग्राफिकल रीजन है उनसे बिलोंग करने वाले एनिमल्स, उनसे बिलोंग करने वाले बर्ड्स और उनके वहाँ के क्रॉप्स, इनसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। तो अगर ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं तो टॉपिक कवर करना भी ज़रूरी बनता है। और इसी, इसी ऑर्डर में हमने शुरू किया है स्टेट एनिमल्स का ये वीडियो सीरीज़। तो आज जानते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया। तो इंडिया का नेशनल एनिमल जो है वो है रॉयल बंगाल टाइगर, जो कि जिसका साइंटिफिक नाम जो है वो है पैंथेरा टाइग्रिस। 1972 में इसे इंडिया का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल चुना गया क्योंकि ये कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है इंडिया के स्ट्रेंथ को, उसके पावर को, उसके ग्रेस को। तो जो क्वालिटीज टाइगर में है वो इंडिया के जो है पर्सन्स में, पीपल्स में, सिटीजन्स में दिखना चाहिए, स्ट्रेंथ, पावर, ग्रेस दिखनी चाहिए। और इसलिए हमने इसे बनाया 1972 में इंडिया का नेशनल एनिमल। नेक्स्ट हम देखते हैं स्टेट वाइज। हमने बात तो यही की कि हमें जानना है कि स्टेट वाइज जो है वो कौन-कौन से एनिमल्स हैं। तो एक एनिमल है ब्लैक बक, जिसको हिंदी में बोलेंगे हम काला हिरन, ब्लैक बक। ब्लैक बक यही वो एनिमल है सलमान खान ने जिसका शिकार किया था। तो ब्लैक बक एनिमल जो है, ब्लैक बक काला हिरन, इसको रिप्रेजेंटेटिव बनाया है तीन स्टेट्स ने, नाम है पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश। यानी अगर आप पंजाब, हरियाणा या आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि आपका जो स्टेट रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है वो है काला हिरन, यानी कि ब्लैक बक। अब एग्जाम्स में ये चीज़ें कैसे याद रहेंगी, तो एग्जाम में याद करने के लिए तकरीब, तरकीब जो है वो मैं लेके आई हूँ। तो काला हिरन क्या है आपका एनिमल है काला हिरन।
पंजाब में नाम में आ रहा है जब, हरियाणा और आंध्रा। तो आप एक लाइन याद कर सकते हो, जब हरि, हरि मीन्स आपके भगवान विष्णु, हरि हरि भगवान श्री कृष्ण हरि, जब हरि आना मतलब हरि आना, आना हे हरि जब आना हरियाणा, तो अंधेरा मिटाना, अंधेरा मिटाना। अंधेरे से आपको, आपको दो चीजें पता चलेंगी। क्या पता चलेंगी? अंधेरे से आपको एक आंध्रा का आइडिया मिलेगा, दूसरा एक आइडिया मिलेगा कि अंधेरा यानी काला, डार्कनेस। डार्कनेस कहाँ है? काले हिरन में है। तो आप याद कर सकते हो कि पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश तीनों के लिए ब्लैक बक है। स्टेटमेंट क्या याद रखनी है, ट्रिक याद करना है, जब हरियाणा अंधेरा मिटाना, जब फॉर पंजाब, हरियाणा, ये हरियाणा हो गया आपका, और अंधेरा से आपको आंध्रा का आइडिया मिल रहा है। यानी आपको पता चल रहा है कि पंजाब, हरियाणा, आंध्रा तीनों का कोई एक ही एनिमल है। कौन सा एनिमल है? अंधेरे से, अंधेरे पे गए, अंधेरा मतलब black, black means black buck. तुरंत इतना डिकोड कर लेना। पंजाब, हरियाणा, आंध्रा तीनों के लिए एक एनिमल है, ब्लैक बक। नेक्स्ट आते हैं हम अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड। यहाँ पे एक गाय जैसा दिखने वाला एनिमल, एक गाय गोवंशी पशु है जिसको, अ, लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं गायल, गायल, और लोकल लैंग्वेज में ही कहीं-कहीं मिथुन भी बोलते हैं। तो दोनों नाम है इसके, मिथुन भी है और गायल भी है, और दो जगहों ने इसे रिप्रेजेंटेटिव बनाया है, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड ने। तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड ने गायल को मिलके यानी मिथुन को मिलके अपना रिप्रेजेंटेटिव एनिमल बनाया है। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, अरुणाचल में जो वर्ड आ रहा है नाचा, फिर गायल में जो वर्ड आ रहा है गाया, दोनों नाम याद रहेंगे आपको इससे, नाचा गाया, ठीक। मिथुन ने नागालैंड में, तो आप ये मिथुन चक्रवर्ती याद कर सकते हो कि मिथुन ने नागालैंड में नाचा गाया, तो आपको याद हो जाएगा कि मिथुन यानी एनिमल, नाचा मतलब अरुणाचल, अरुणाचल रिलेट कर सकते हो। अगर मैच ऑफ द फॉलोइंग आया तो आप रिलेट कर सकते हो, मिथुन ने नाचा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, इस तरह से जो है याद कर सकते हो कि अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड दोनों के लिए हो गया आपका मिथुन या गायल। और कैसा है ये? ये गौवंशी पशु है, देखने में गाय जैसा है। नेक्स्ट जो है असम। असम के लिए आपको याद करना है इंडियन वन ऑन राइनो। ये गेंडा है, एक सिंग का गेंडा है, राइनोसरस, ठीक, इसको बोलते हैं राइनोसरस।
राइनोसेरोस। ओके, तो अगर हम राइनोसेरस बोल रहे हैं, इधर बोल रहे हैं असम, तो असम, असम is like आम, और राइनोसोरस मतलब सोरस, रस, रस आ रहा है, तो आम का रस असम राइनोसोरस, ऐसा एक लाइन याद कर लो, आम का रस असम राइनोसोरस। तो आपको याद हो जाएगा कि इंडियन वन हॉर्न राइनो जो है वो असम से बिलोंग करता है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का जो एनिमल है रिप्रेजेंटेटिव वो है जंगली भैंस या वाइल्ड बुफेलो। इसको याद कैसे करेंगे? इसको याद करने के लिए बहुत बढ़िया ट्रिक है मेरे पास। आप जाते हो पार्टीज में, शादी में, आजकल क्या बोलते हैं बफे, बफे सिस्टम में आपको खाना खाने को मिलता है, बफे, है ना। तो बफे आजकल, अ, रेस्टोरेंट भी बहुत सारे खुल रहे हैं बफे में। तो बफे में होता क्या है, बहुत सारे तरीके का खाना होता है, बहुत सारे तरीके के जो है रेसिपीज कुजीन होती हैं। आपको याद रखना है कि 36 तरह का खाना जो है वो बुफे में मिलता है, यानी छत्तीसगढ़ में बुफेलो, वाइल्ड बुफेलो जो है वो आप इनका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। छत्तीसगढ़ में जंगली भैंस वाइल्ड बुफेलो जो है ये इनका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। नेक्स्ट आते हैं हम गोवा एंड बिहार पे। इन दोनों ने बिल्कुल अपोजिट कंट्री हैं, तो, अ, सॉरी बिल्कुल ऑपोजिट स्टेट हैं दोनों, बिल्कुल उल्टे उल्टे, कहाँ गोवा अलग बिहार अलग, लेकिन दोनों ने एक ही एनिमल को अपना क्या बनाया, रिप्रेजेंटेटिव बनाया, गोवा। बिहार के लोगों को गोवा जाने का बहुत शौक रहता है, तो दोनों में क्या है, कुछ तो कॉमन है तभी तो शौक रहता होगा। तो गोवा में जो है गोवा आ रहा है और बिहार के एंड में आर आ रहा है और मिलके ये बना रहे हैं गौर, और गौर जो है इनका क्या है, रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। गोवा एंड बिहार दोनों के लिए गौर जो है रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। नेक्स्ट है गुजरात, इनके लिए आपको याद रखना है एशियाटिक लॉयन, एशिया के शेर, एशियाटिक लॉयन जो है गुजरात का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश और लद्दाख, दोनों के लिए सेम रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है, वो है स्नो लेपर्ड। स्नो लेपर्ड नाम में पता चल रहा है स्नो यानी बर्फ, बर्फ कहाँ होगी, पहाड़ों पे होगी। बर्फ कहाँ होगी, पहाड़ों पे। और पहाड़ कहाँ है, हिमाचल में और लद्दाख में। पहाड़ कहाँ है, हिमाचल और लद्दाख में। तो आपको याद रखना है स्नो लेपर्ड मिलेगा या स्नो लेपर्ड रिप्रेजेंटेटिव है हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को। इसका दूसरा नाम है घोस्ट ऑफ द माउंटेन, इसे घोस्ट ऑफ द माउंटेन भी बोला जाता है। और इस पे एक क्वेश्चन भी पूछा गया है, फरवरी 2022 में पूछा गया है। Recently the Bhairon Ghati area of Uttarkashi has been declared a conservation centre for a species referred to as the ghost of mountain. सीधे आपको बोला गया है कि एक स्पीशीज है घोस्ट ऑफ द माउंटेन के नाम से जाना जाता है और भैरव घाटी एरिया में अभी उसके लिए कंजर्वेशन सेंटर बनाया गया। अब वो एनिमल कौन सा है, मैंने अभी आपको तुरंत बताया, पहले पहले बताया कि भाई घोस्ट ऑफ द माउंटेन दूसरा नाम है स्नो लेपर्ड का।
तो आप बिना सोचे ऑप्शन डी टिक लगा दो, सिंपल। नेक्स्ट जो है झारखंड, कर्नाटका एंड केरला तीनों ने मिलके एलिफेंट को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया है। झारखंड, कर्नाटका एंड केरला तीनों ने मिलके एलिफेंट को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया है। अब अगर आप देखो तो झारखंड के एच में आता है हैंड, हैंड मीन्स हाथ, और एलिफेंट के एंड में आ रहा है हाथ, एच ए एन टी हाथ, ऐसा प्रोनाउंस करो, हैंड एंड हाथ। तो हैंड जो है हिंदी में हाथ बोलते हैं उसको, तो झारखंड और एलिफेंट रिलेशन बन गया। ऐसे ही कर, काम करते हैं हम किससे, हाथ से करते हैं, काम करते हैं हाथ से, तो अगेन आप Karnataka is for elephant. And एक चीज और, संस्कृत में हाथ को अगेन बोलते हैं कर, तो आप याद कर सकते हो कि कर जो है वो एलिफेंट, हाथ हाथ में आ रहा है। फिर नेक्स्ट जो है केरला, केरला में भी आपका कर आ रहा है, वर्ड तो आ रहा है केर कर, याद कर लो। फिर ये क्या हो गया, एलिफेंट, यानी कि झारखंड, कर्नाटक और केरला तीनों के लिए रिप्रेजेंटेटिव एनिमल जो है वो कौन सा है, एलिफेंट, तो एलिफेंट हो गया। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश एंड उत्तर प्रदेश, दोनों ने मिलके बारहसिंगा को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया। इंग्लिश में हम इनको बोलते हैं स्वैम्प डियर। तो स्वैम्प डियर किसका रिप्रेजेंटेटिव हुआ, दोनों का, उत्तर प्रदेश एंड मध्य प्रदेश। बारहसिंगा, बारहसिंगा जो है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों का जो है रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। उसके बाद आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र इसका जो रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है वो है Indian giant squirrel, scientific name है रटूफा इंडिका। तो जियांट स्क्वायरल नाम में है इंडियन जियांट स्क्वायरल। तो जियांट वर्ड का मतलब क्या होता है, बड़ा, लार्ज, है ना, लार्ज जो बड़ा हो, जियांट हो, उसको हम बोलते हैं। अब महाराष्ट्र शब्द में महावर्ड आ रहा है, जो महावर्ड का मतलब भी क्या है, बड़ा, यही तो बोलते हैं महाराज। महाराज मतलब राजाओं का भी जो राजा होता है वो महाराजा होता है। वैसे ही महाराष्ट्र, तो जो राष्ट्र खुद ही मड़ा-, महा है, बड़ा है, वो क्या छोटी गिलहरी पालेगा? नहीं। Indian giant squirrel, giant squirrel मतलब बड़ी गिलहरी, बड़ा, लार्ज, महा, महागिलहरी जो है ये इनका रिप्रेजेंटेटिव है, बड़ी गिलहरी, इंडियन जियांट स्क्वायरल। तो इस तरह से आप महाराष्ट्र के लिए याद रख सकते हो। अच्छा, गिलहरी पे बात हो रही है तो गिलहरी पे एक क्वेश्चन आ चुका है, हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन महाराष्ट्र से हो। क्वेश्चन आया है, the grizzled giant squirrel Ratufa macrura naturally occurs in.
ऑप्शन दिए हुए हैं North East India, Western Himalaya, Southern India and Southern India and Sri Lanka. Next है Andaman and Nicobar Island. Answer होगा सी, क्योंकि ये जायंट ग्रिजल स्क्वायरल जो है वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं कर्नाटका कावेरी रिवर के आसपास, कर्नाटका के हिल फॉरेस्ट में और केरला में, यानी कि साउथ इंडिया में। तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है। उसके बाद मणिपुर का अगर रिप्रेजेंटेटिव एनिमल में बोलूं तो होता है ये सगाई। सगाई जो है मणिपुर का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। ये एक क्या है, डियर है। तो इंडिया में डियर की वैरायटीज हैं, बहुत सारी वैरायटीज हैं। इंडिया डियर की वैरायटीज से भरा पड़ा है। तो याद कैसे करोगे कि मणिपुर वाला डियर जो है वो कौन सा डियर है? तो मणिपुर का डियर संगाई आपको कैसे याद होगा? आप संगाई को रिलेट कर सकते हो वर्ड सगाई। सगाई is for word for क्या? इंगेजमेंट। इंगेजमेंट, और इंगेजमेंट में क्या लगता है? पैसा, मनी, है ना। तो आप याद कर लो कि मणिपुर जो है, मणिपुर उसकी क्या हो रही है? सगाई हो रही है, यानी उसका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल कौन है? संगाई। मणिपुर का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल क्या है? संगाई। नेक्स्ट जो है वो है मेघालय। मेघालय का जो है क्लाउडेड लेपर्ड इसका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है, क्लाउडेड लेपर्ड। नेक्स्ट है मिजोरम। मिजोरम का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है एक आ, बकरे की तरह दिखने वाला एनिमल, गोट लाइक एनिमल, इसको हम शीरो बोलते हैं। और एक्चुअली ये पहाड़ों पे मिल रहा है, मिजोरम के हिल्स में मिल रहा है, तो इसको बोलते हैं हिमालयन शीरो। तो मिजोरम का जो एनिमल है वो है हिमालयन शीरो। नाम कैसे याद रखना है अगर मैच ऑफ द फॉलोइंग में आया तो, तो मिजोरम, रम एंड में आ रहा है Ram word, and Himalayan, Himalayan में आ रहा है वाई ए एन वर्ड, तो आप इसको कंबाइन कर दो, बन जाएगा क्या? रामायण। तो आपको बनाना है, जब भी, भी मिजोरम आएगा तो आपको देखना है कि रामायण वर्ड बन रहा है कि नहीं, किस ऑप्शन से रामायण वर्ड बन रहा है, तो वो बनेगा हिमालयन शेरो वर्ड से। तो शेरो वर्ड से आप बना के इसको रिकॉल कर सकते हो। अगेन उड़ीसा, उड़ीसा के लिए भी डियर ही रिप्रेजेंटेटिव है, और कौन सा डियर है? सांबर। तो आपको याद रखना है कि उड़ीसा जो है वो सांबर डियर उसका रिप्रेजेंटेटिव है। अगेन राजस्थान, राजस्थान जो है वो उसका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है, अगेन एक डियर है। तो डियर की वैरायटीज हैं इंडिया में, और हर आ, काफ़ी सारे स्टेट्स ने क्या किया है, डियर को अपना रिप्रेजेंटेटिव एनिमल बनाया। तो राजस्थान ने कौन से डियर को बनाया? राजस्थान ने जिस डियर को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया उसका नाम है चिंकारा।
चिंकारा। राजस्थान वाले का नाम है चिंकारा। अब राजस्थान में एक वर्ड आ रहा है राजा, है ना, राजा। और राजा क्या करता है? अपनी प्रजा की चिंता करता है, चिंता करता है। तो राजा और चिन, चिंकारा का चिन वर्ड, राजा और चिंकारा का चिन वर्ड आप याद कर सकते हो। राजस्थान के लिए क्या हुआ? चिंकारा। अच्छा, यहाँ पे एक चीज याद करने को बहुत जरूरी है, जितने भी एंटीलोप्स हैं या डियर लाइक एनिमल्स हैं, लाइक ब्लैक बक हो गया, चिंकारा हो गया या डियर की कोई वैरायटी, उन सबको प्रोटेक्ट करते हैं राजस्थान की एक कम्युनिटी जिसको हम बोलते हैं बिश्नोईस। बिश्नोई समाज या बिश्नोई कम्युनिटी जो है वो बहुत वाइल्ड लाइफ लविंग कम्युनिटी है और ये लोग बहुत uh, आगे आते हैं, तुरंत खुद से आगे आते हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, और इसलिए इनको बोलते हैं guardian of deers and antelope. तो बिश्नोई कम्युनिटी का दूसरा नाम है guardians of deer and antelope. तो ये लोग प्रोटेक्ट करते हैं ब्लैक बक को, चिंकारा को, ब्लू बुल्स को। तो इस पे एक क्वेश्चन आया हुआ है, the black buck antelope cervicapra has been traditionally protected by which one of the following communities? तो it's always Bishnois, not Bhils, not Jat, not Ahirs, it's Bishnois. Next है सिक्किम। सिक्किम ने अडॉप्ट, सिक्किम ने जो है रेड पांडा को अपनाया है अपना रिप्रेजेंटेटिव एनिमल के तौर पे। तो सिक्किम के जो क्यूट क्यूट पांडा हैं, रेड पांडा, वो यहाँ के रिप्रेजेंटेटिव एनिमल हैं। Again Nilgiri tahr, very favourite animal of CSIR-NET Lifescience. Nilgiri tahr पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैच ऑफ द फॉलोइंग में कि कौन से पार्क में है, कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पे प्रोटेक्ट किया जा रहा है, ये वो कहाँ मिलते हैं, कहाँ ज़्यादा मिलते हैं। तो भाई ये मिलते हैं तमिलनाडु में, सबसे ज़्यादा मिलते हैं तमिलनाडु में, और इसीलिए तमिलनाडु ने इनको अपना रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनिज्म बनाया। अब तमिलनाडु ने रिप्रेजेंटेटिव ऑर्गेनिज्म बनाए, कैसे याद करोगे? तो तमिलनाडु शॉर्ट फॉर्म टी एन और नीलगिरी तार शॉर्ट फॉर्म एन टी, तो आपको याद करना है टी एन एन टी, तो आप क्या इसको याद कर लोगे। यानी दोनों वर्ड जो हैं एक दूसरे के अपोजिट हैं, एक टी से शुरू हो रहा है, दूसरा टी पे खत्म हो रहा है, एक एन पे खत्म हो रहा है, दूसरा एन से शुरू हो रहा है। तो आप याद कर लोगे कि तमिलनाडु के लिए जो है नीलगिरी तार जो है वो इनका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। अगेन तेलंगाना के लिए स्पॉटेड डियर, जिसको हिंदी में चीतल भी बोलते हैं या जिंका बोलते हैं, ये इनका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। ये क्या है? स्पॉटेड डियर। बॉडी पे क्या है? स्पॉट्स हैं बहुत सारे।
फिर त्रिपुरा, त्रिपुरा जो है यहाँ फायरेज लंगूर जो है इनका लंगूर था, फायरेज लंगूर त्रिपुरा के रिप्रेजेंटेटिव एनिमल हैं। यानी अब इसको याद कैसे करोगे, त्रिपुरा में आ रहा है वर्ड ट्री और ट्री पे कौन मिलते हैं, लंगूर या बंदर मिलते हैं। लेकिन हमें बंदर में कंफ्यूज नहीं होना है, हमें याद रखना है कि त्रिपुरा का जो ट्री है वो सिर्फ लंगूर को जगह देगा, त्रिपुरा का जो ट्री है वो सिर्फ लंगूर को जगह देगा। फिर उत्तराखंड, उत्तराखंड का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है कस्तूरी हिरन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं अल्पाइन मस्क डियर। तो अगेन एक वैरायटी हिरन की, अल्पाइन मस्क डियर उत्तराखंड के लिए। नेक्स्ट है वेस्ट, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की, का जो रिप्रेजेंटेटिव है वो है एक बिल्ली, जो है कैट, कैट बिल्ली। लेकिन बंगालियों की तरह ये भी ऐसी वैसी कैट नहीं, इसको भी मछलियां पसंद हैं, तो इनका नाम क्या रख रहे हैं हम, फिशी कैट, फिशिंग कैट, यानी फिशिंग कैट। तो यहाँ भी फिश आ गई, बंगाल में जैसे फिश हर जगह होती है वैसे यहाँ भी फिश आ गई, भले बिल्ली के साथ आई लेकिन यहाँ भी आ गई। तो फिशिंग कैट इनका जो है याद करने का तरीका आपको आराम से याद हो जाएगा। बंगाल किसके लिए फेमस है, फॉर फिश, फिश, फिश। और वहाँ की मछ, ऐसे याद कर सकते हो कि बंगाल की तो बिल्लियाँ भी मछली पकड़ती हैं, बंगाल की तो बिल्लियाँ भी मछली पकड़ती हैं, तो आपको याद होगा कि फिशिंग कैट जो है वो वेस्ट बंगाल का रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है। Again Andaman and Nicobar union territories, Andaman and Nicobar islands का डूगोंग जो है रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है, डूगोंग। चंडीगढ़ के लिए mongoose, grey mongoose, Indian grey mongoose जो है इनके रिप्रेजेंटेटिव एनिमल हैं। लक्षद्वीप के लिए butterfly fish, butterfly fish. Jammu and Kashmir का ये, ये भी CSIR का फेवरेट एनिमल है। नीलगिरी तार के बाद, नीलगिरी तार के बाद जो अगेन फेवरेट है वो हंगुल है। तो हंगुल जो है अगेन एक हिरन है और हंगुल कश्मीरी वर्ड में बोलते हैं इस हिरन को। अदरवाइज इसका इंग्लिश नेम है कश्मीरी स्टैग, कश्मीर स्टैग। तो कश्मीर स्टैग जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है जम्मू एंड कश्मीर का और लोकल लैंग्वेज में इसे हांगुल बोलते हैं। तो हांगुल कश-, जम्मू कश्मीर का रिप्रेजेंटेटिव है। और नील गाय, नेक्स्ट है नील गाय। नील गाय the government of MCT of Delhi के लिए रिप्रेजेंटेटिव है नील गाय। और अगेन आपको, आपको सबके फोटोज, पिक्चर्स, फोटोग्राफ्स दिखाने के बाद कि हर एक स्टेट का जो रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है वो क्या है और कैसा दिखता है, ये दिखाने के बाद मैं आपको एक समरी दे रही हूँ। आंध्र प्रदेश ब्लैक बक, अरुणाचल प्रदेश मिथुन या गायल, Assam Indian one horn rhino. मैंने कैसे बताया था असम राइनोसोरस कैसे याद करना, आम का रस, यानी Assam rhinoceros, Bihar gaur, Goa gaur, Chhattisgarh buffalo, 36 buffalo items, 36 buffalo dishes यानी Chhattisgarh wild buffalo, Goa gaur, Gujarat Asiatic lion, Haryana again black buck, Himachal Pradesh and आपके लद्दाख क्या हो गए snow leopard, Jharkhand, Karnataka, Kerala elephant, Madhya Pradesh और उत्तर प्रदेश बारहसिंगा, महाराष्ट्र जिएंट स्क्वायरल, मणिपुर संगाई, मणिपुर सगाई, पैसे से सगाई, मनी इंगेजमेंट, फिर मेघालय क्लाउडेड लेपर्ड, मिजोरम सेरो, नागालैंड फिर अगेन गायल मिथुन है ना, और उड़ीसा सांबर, पंजाब ब्लैक बक, राजस्थान चिंकारा, सिक्किम रेड पांडा, तमिलनाडु क्या बोला उल्टा उल्टा है, एन टी एन से शुरू एन टी पे खत्म, तेलंगाना स्पॉटेड डियर, त्रिपुरा लंगूर मतलब पेड़, ऐसा पेड़ जो सिर्फ लंगूर रखे, ट्री लंगूर, त्रिपुरा लंगूर, Uttarakhand musk deer, Uttar Pradesh again barasingha same as Madhya Pradesh, West Bengal जो है आपका फिशिंग कैट। नेक्स्ट आप यूनियन टेरिटरीज पे आ जाओ, अंडमान निकोबार के लिए है डूगोंग, चंडीगढ़ के लिए आपका है ग्रे मुंगोस, दादरा और नगर हवेली दमन एंड दीव के लिए क्रोकोडाइल, लक्षद्वीप के लिए बटरफ्लाई फिश, पौंडीचेरी के लिए स्क्वेरल, लद्दाख के लिए again snow leopard, Jammu and Kashmir के लिए hangul and government of NCT Delhi के लिए नीलगाय। तो इस तरह से जो है हमारे सारे स्टेट्स और उनके एनिमल्स जो है रिप्रेजेंटेटिव एनिमल्स कवर हो गए। आगे नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पता नहीं किसके बारे में, बट ठीक है, ट्यून होते रहिएगा, देखते रहिएगा Vedemy के चैनल पे नए अपडेट्स आएंगे, नए वीडियोस आएंगी, उन सबको देखते रहिएगा। और आप अपने प्यार और आशीर्वाद हमें कमेंट्स में, लाइक्स के थ्रू और शेयर्स के थ्रू दीजिएगा। और bye bye and thank you everyone.